मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब। आज हम लोग कक्षा एक हिंदी सारंगी का पाठ चार पढ़ेंगे, रानी भी। पाठ का नाम क्या है? रानी भी। धीरे धीरे रीडिंग करने की कोशिश कीजिए, आ जाएगी। रा, नी और भी। अब रानी भी कौन है, क्या है, चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। मेरे साथ रीडिंग कीजिए और अपने सामने बुक खोल के रखिए, पेंसिल हाथ में पकड़िए, जैसे मैं कर पढ़ूंगी ना उसी तरह से आप दोहराइए, आप पढ़ना सीख जाएंगे। चलिए फिर हम लोग इस चैप्टर रीडिंग के बाद इसके सारे NCERT क्वेश्चन आंसर करेंगे और जो भी एक्सरसाइज है वो करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। रानी भी, रामा और ये है रामा और रानी दो बहनें हैं। रानी हमेशा रामा के साथ रहती है। किसके साथ रहती है? रानी और रामा दो बहनें हैं, उनके साथ वो हमेशा। अब देखिए ये दो बनी है ना बहन, एक छोटी है एक बड़ी है। अब कौन सी छोटी कौन सी बड़ी है, चलिए पढ़ते हैं फिर पता चलेगा। रामा ने अपने बालों में कंघी की। अच्छा, जो बड़ी है उसका नाम है रामा, और रानी ने भी अपने बालों में कंघी की। अच्छा देखिए नकल करी ना, छोटे जो भी आपके घर में छोटे भाई बहन हैं वो आपकी नकल करते हैं ना, तो इसलिए हम लोगों को हमेशा अच्छी अच्छी चीज़ें उनके सामने, उनके सामने क्या हमेशा अच्छी ही चीज़ें करनी चाहिए ताकि वो लोग भी अच्छी अच्छी चीज़ें सीखें। चलिए, रामा ने चप्पल पहनी, रानी ने भी चप्पल पहनी। अच्छा, कहाँ जा रही हैं चप्पल पहन के, चलो देखते हैं। रामा ने अपना बस्ता उठाया, रानी ने भी अपना झोला उठा लिया। अच्छा, रामा ने अपना बस्ता उठाया स्कूल जाने के लिए और रानी ने भी झोला उठा लिया। रामा स्कूल जाने लगी, माँ ने रानी को स्कूल नहीं जाने दिया। रानी अभी बहुत छोटी थी। देखिए आपके छोटे भाई बहन वो जिद करते हैं ना स्कूल जाने के लिए आपके साथ, लेकिन मम्मी नहीं जाने देती क्योंकि वो लोग अभी बहुत छोटे होते हैं। माँ ने रानी को समझाया, रानी बेटी तुम अभी बहुत छोटी हो, थोड़ी सी बड़ी हो जाओ तब तुम भी स्कूल जाना। देखिए माँ, इसकी माँ इसे समझा रही है ना कि तुम अभी बहुत छोटी हो, थोड़ी बड़ी हो जाओगी फिर तुम भी जाना। अच्छा, इतना ही बेटा ये चैप्टर है। अब हम इसके जो भी ये क्वेश्चन आंसर्स हैं या जो भी एक्सरसाइज है वो करेंगे। चलिए तो मेरे साथ स्टार्ट कीजिए। पहले है अनुमान लगाकर शब्दों के साथ चित्रों को जोड़िए। अच्छा, ये क्या था, आपने देखा था ना, ये बस्ता था और इसको बोला गया था झोला। बस्ता और झोला में क्या अंतर है आप देख रहे हैं, है तो दोनों कपड़े कपड़े की। इसमें झोले में क्या होता है, हम लोग मार्केट ले जाते हैं सब्जी वगैरह और जो भी कुछ राशन होता है ला सकते हैं, लेकिन जो बस्ता होता है उससे हम स्कूल ले जाते हैं, स्कूल की बुक्स ही रखते हैं।
बस्ते में क्या होता है बेटा, हमेशा बुक्स स्कूल ले जाते हैं। तो ये दोनों अंतर है बस्ता और झोला में। चलिए अब ये कौन है, ये है रानी, छोटी है ना, और ये है रामा। ये है चप्पल, ये है स्कूल, ये है कंघी और ये है बाल। हाँ चलिए अब हम इनको नाम जानते हैं, अब हम इनको मिलाने की कोशिश करेंगे, ठीक है। चलिए तो हम स्टार्ट करते हैं। ये क्या है, बस्ता। तो कहाँ लिखा है ब, ध्वनि बार बार बोली शब्द को, बस्ता, तो आएगा बस्ता। ये देखिए सामने ही लिखा है, ये लिखा है झोला। और ये कौन है, रानी, तो ये रानी, ये रामा। चप्पल किधर है, चप्पल, ये स्कूल, ये कंघा और बाल। इस तरह से इनको मिलाना है। ओके चलिए अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। एक बार फिर से अनुमान लगाकर अपने शिक्षक के साथ रानी भी कहानी को पढ़िए। ये आपका काम है, मैंने आपको अभी आपको पढ़ाया, अब आप लोग भी इस कहानी इस कहानी को आपको फिर से पढ़ने की कोशिश करना है। तीसरे प्रश्न है, यह कहानी दो बहनों की है, उनके नाम बताइए। बताइए उनका नाम क्या है। बहुत ही आसान प्रश्न है। क्या नाम था? एक का नाम था रामा और दूसरी का रानी। चलिए अब है हमारा अगला प्रश्न, उन दो बहनों के नाम लिखिए। इस तरह पे ये डॉटेड लाइन है, आपको इस पे इस तरह से पेन चलाना है, लिख दीजिए। ये तो आप लोगों को आता ही है, मुझे पता है। चलिए फोर्थ प्रश्न है, क्या रानी रामा के साथ स्कूल गई? बताइए क्या गई थी? इसमें दो ऑप्शन होते हैं बेटा, जो सही होता है उस पर टिक करना होता है। हाँ, पहला है हाँ रानी रामा के साथ स्कूल गई, नहीं गई थी। तीस अगला है नहीं रानी रामा के साथ स्कूल नहीं जा पाई, ये सही है। बातचीत के लिए चलिए आप बातचीत करते हैं। पहला प्रश्न है, रानी रामा के साथ स्कूल क्यों नहीं जाना चाह क्यों जाना चाहती थी? अच्छा क्यों जाना चाहती थी? क्योंकि उसकी बड़ी बहन जा रही थी तो वो भी जा रही थी। छोटे बच्चे कहते ना हम भी जाएंगे। चलिए दूसरा प्रश्न है, माँ ने रानी को स्कूल क्यों नहीं जाने दिया? क्योंकि वो बहुत अभी छोटी थी। चलिए खोजें और जाने, अपने परिवार के लोगों से बातचीत कीजिए, जानिए कि उनका स्कूल कैसा था, उनके स्कूल का चित्र उनकी सहायता से कक्षा में सभी के साथ साझा कीजिए। यह भी साझा कीजिए कि आपको उनके स्कूल में अपने स्कूल में क्या अंतर दिखाई देता है। देखिए बेटा क्या करना है, अपने घर में जो है ना, जैसे मम्मी पापा या दादा दादी, तो सबसे पूछना है कि उनका स्कूल कैसा था। पहले के टाइम पे बेटा क्या होता था, जो स्कूल होता था ना, जो ऐसे दादा दादी है ना, तो उनका स्कूल ऐसे होगा, एक पेड़ होगा, हाँ, पेड़ के नीचे एक मास एक टीचर जी होंगे वो, और जमीन पे ऐसे कुछ बिछा होगा उस पर, या फिर नहीं भी बिछा होगा उस पर बैठ के बच्चे पढ़ रहे होंगे। फिर थोड़ा सा और टाइम आया तो एक छोटा सा कमरे टाइप के बनाने लगे, छोटे छोटे, उनमें बैठ के बिठाने लगे जमीन पर ही, बेंच वाला। और अच्छे स्कूल्स का सिस्टम अभी आया है कुछ ही टाइम पहले, पहले नहीं था। तो इसलिए आपको ये बोला गया है कि आप अपने जो भी घर में हैं उनसे बात कीजिए कि पहले स्कूल कैसा था। अगला प्रश्न है हमारा शब्दों का खेल। पहला प्रश्न है, नीचे दिए गए शब्दों को सुनिए, बताइए कि पहली ध्वनि कौन सी है और दूसरी ध्वनि कौन सी है। जैसे पहली कौन सी है, नाना। अच्छा, हमें इसमें पहली और दूसरी ध्वनि बतानी है। नाना, नानी, काका, काकी, मामा, मामी, माँ, रामा, रानी, बाल, झोला। चलिए अब हम इसमें पहली और दूसरी ध्वनि को पहचानेंगे। जो बेटा पहला है ना, जैसे ना, ना, तो पहली ध्वनि हुई ना की, दूसरी ध्वनि जो दूसरा अक्षर होता है उसे हम दूसरी ध्वनि बोलते हैं, जो पहला अक्षर होता है उसे हम पहला अक्षर बोल, पहली ध्वनि बोलते हैं, सॉरी। तो इसमें भी ना है, इसमें नी की है, इसमें का की, इसमें का आ की पीछे ना का की, जैसे ये आ, ये डंड काका, ये जो मात्रा आती है ना बड़े आ, जैसे बड़े आ की बेटा एक मात्रा होती है जिसे हम बोलते हैं बड़े आ का डंडा, ओके। तो हम इसकी मात्रा जैसे ये लिखा है ना रामा, तो माँ पे किसकी है, आ की मात्रा है, तो पीछे ध्वनि किसकी आ रही, आ, रा मा, माँ में आ भी साथ है, ओके। चलिए नेक्स्ट है, नीचे दिए गए अक्षरों की ध्वनि पहचानने और लिखने का अभ्यास कीजिए। कि ध्वनि पहचानने और अच्छा, इसमें ऐसे का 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 लिखना है, ये का है, सॉरी ये ना है, ये का, ये माँ, पा, रा और ये ला, ये ध्वनि पहचानना है और लिखने का अभ्यास करना है। नीचे दी गई ध्वनियों को सुनिए, का, पा, ना, मा, रा, ला। बताइए कि का, मा, रा, ला, ला के अतिरिक्त आपको कौन सी ध्वनि सुनाई दे रही, कौन सी ध्वनि दे रही? का के साथ क्या है, आ, पा के साथ क्या है, आ, ना के साथ क्या है, आ। तो हमें किसकी ध्वनि और सुनाई दे रही है, आ की। अब आ, अच्छा फोर्थ प्रश्न है, अब आ लिखने का प्रयास कीजिए। अब हमें इस तरह से आ लिखने का प्रयास करना है।
चलिए नेक्स्ट प्रश्न है। अच्छा ओके, नीचे पांचवा प्रश्न है, नीचे दिए गए चित्रों के नाम लिखिए और पढ़ने का प्रयास कीजिए। तो ये बताइए किसका चित्र है? आलू। सब्जियों का क्या है? राजा, सबको पसंद है। ये फलों का राजा, ये कौन है? आम। और ये कौन थी? ये थी रामा। और ये क्या है? रंग। कौन सा रंग? लाल रंग। तो इसमें हम रंग भी लिख सकते हैं, लाल रंग पूरा भी लिख सकते हैं। ओके, चलिए पूरा लिख लेते हैं, लाल रंग। अगला है हमारा चित्रकारी और लेखन। माँ, पिता, मामा, मामी, नाना, नानी, मित्र, दीदी, भैया आदि का कोई चित्र बनाइए। चित्रों के साथ कुछ शब्द लिखने का प्रयास कीजिए। अच्छा, आप लोगों को इनके जो नाम दिए गए नानी भैया, किसी का भी चित्र बना सकते हैं और उनका नाम लिख सकते हैं कि मेरी दादी है। जैसे यहाँ पे दादी बना दीजिए, इधर साइड दादी, यहाँ पे दादा, तो यहाँ पे दादी लिख दीजिए, यहाँ पे दादाजी लिख दीजिए, या फिर मम्मी पापा नीचे बना दीजिए तो लिख दीजिए माँ पिता। इस तरह से लिख के बनाना है, ये आपको खुद ही करना है। ओके, अब है शब्दों का खेल। दिए गए अक्षरों को जोड़कर अपने शब्द बनाइए। चलिए दिए गए अक्षरों को जोड़कर अब हमें शब्द बनाने हैं। यहाँ पे ऊपर कुछ शब्द दिए गए हैं जैसे कि का, पा, तो इन्हें हमें जोड़कर और उसमें कुछ शब्द बनाने हैं। चलिए बनाते हैं, स्टार्ट करते हैं। पहला इन्होंने बनाया है जैसे नाना। थोड़ा मैं शॉर्ट कर लेती हूँ, छोटा कर लेती हूँ, जैसे आप लोगों को पूरा एक ही दिखाई दे जाए। चलिए स्टार्ट करते हैं। चलिए तो हम शब्द बनाते हैं। जैसे इन्होंने बनाया है पहला नाना, तो ठीक है, यहाँ से ना लिया है बड़ा और यहाँ से भी ना लिया है और आ की मात्रा ला के बना दिया नाना। तो हम लोग बनाते हैं अब जैसे का और ला, तो हो जाएगा कल। हाँ, और जैसे लेंगे ना और ला तो हो जाएगा नल। ये एक सेकेंड, हाँ नल। अब हम लेंगे दा और ला तो हो जाएगा दाल। और लेंगे माँ और माँ तो मामा। अब हम लेंगे का, उस का पे आ की मात्रा तो हो जाएगा काल। काल मीन्स होता है बेटा समय। ओके, अब हम लेंगे किसको लेके बनाएंगे और शब्द बताइए। का, का से बना लेते हैं काम। और किसको बनाते हैं? दा, अच्छा दाल हो गया। अब हम किसको बनाएंगे? नाम। हाँ, नाम भी बना सकते हैं, नाम। और क्या बना लें? आ, कौन सा शब्द बन जाएगा? का, ना, मा, ना, नहीं, ना सही नहीं रहेगा। और ये हो गया का और का, का, का। चलिए ये सारे शब्द हमारे बन गए। अब हम नीचे चलते हैं प्रश्न और पहेली। मेरे, थोड़ा जूम कर लेती हूँ। मेरे पिता के पिता, आपके जो पिता, मेरे प्रश्न और पहेली, मेरे पिता के पिता, देखिए जो आपके पिता है ना पापा, तो उनके जो पापा हैं वो आपके क्या हैं, वो कौन है, वो आपके दादाजी, या फिर आप बाबा बोलते हैं अपनी भाषा में तो बाबा बोल सकते हैं, दादाजी बोलते हैं, दादे। अब दूसरा है मेरी सहेली बड़ी प्यारी, उनका नाम बूझो तो जाने, मेरा नाम का उल्टा उसका नाम है नीरा। अच्छा उल्टा बताना इसका, तो पहले क्या आएगा रा, फिर आएगी नी, तो क्या हो गया रानी। तो उसका नाम क्या है सहेली का, रानी। नीना की नानी का उल्टा, अच्छा पहले आएगा नानी, सॉरी हाँ नानी की नीना, क्या हो जाएगा नानी की नीना। चलिए आप लोग सही से लिखिएगा, पेन ना मेरा कभी कभार गड़बड़ कर जाता है, ऐसे लिखा जाएगा रानी की नीना। चलिए अब है चित्र और बातचीत। अच्छा इसमें पेंसिल के बारे में दिया गया है, इसमें क्या है, हम पेंसिल से क्या-क्या बना सकते हैं। देखिए पेंसिल से घर बना है, गुब्बारे बने हैं, बिंदु बने हैं और पतंग, दरवाजा, सब कुछ पेंसिल से ही तो बनाते हैं हम। गमला, चौरस, रेखा, गोला, ये सब क्या है, हम पेंसिल से बनाते हैं। तो हमको बताना है पेंसिल से हम क्या-क्या बना सकते हैं। अगला है आपकी फेवरेट चीज क्या है, रंग भरिए, बहुत अच्छा लगता है ना। चलिए इसमें क्या करना है, रंग भरना है। और इसमें ये नहीं लिखा है कि इसमें कौन सा कलर भरना है, जो आपका मन करे ना उसमें वो कलर भरिए और सुंदर सी एक ड्राइंग बनाइए। चलिए मनपसंद कलर भरना है अपना अपना। अब ये हम नेक्स्ट, अच्छा चैप्टर फिनिश हो गया। अब हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद हो, अगला वीडियो के इंतजार है, तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। बाय बाय बच्चों।